Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Pani puri यानी golgappa. तो चलिए आज की हम ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में आप देखेंगे कि पहले पूरी बना लेंगे, उसके बाद आलू और फिर पानी। तो शुरू से लेकर आप अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। Pani puri बनाने के लिए सबसे पहले हम पूरी बना लेंगे। तो यहाँ हम एक बर्तन ले लेंगे, उसमें एक चौथाई कप Suji डाल देंगे। हम यहाँ बारीक वाली Suji यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद एक चौथाई कप मैदा डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच नमक और फिर लास्ट में ये 2 पिंच Baking soda डाल देंगे, जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं। अब हम इन सभी को अच्छे से एक बार मिला लेंगे, उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। तो आप चाहे तो यहाँ मैदे की जगह आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम मिलाने के बाद इसमें थोड़े से गुनगुना पानी कर लेंगे और थोड़े-थोड़े पानी ऐड करके इसका एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ध्यान रखें कि एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़े-थोड़े पानी डाल करके इसका डो बनाना है। आप इसे जितना मिलाएंगे आपका पूरी जो है उतना ही अच्छा बनेगा। Suji पानी बहुत सोखता है, इसीलिए आप इसमें थोड़े पानी डालते जाएं और इसका तब तक इसे मिलाएं जब तक कि आपका डो सॉफ्ट ना बन जाए। तो ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार हो गया है। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच रिफाइन ऑयल डाल देंगे और उसके बाद इसे फिर से इस तरह से मिला लेंगे। अब हमें इसे बीस मिनट, 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ना है। तो एक सूती कपड़े को आप भिंगा करके या रुमाल को ढक करके इसे 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दें। 20 से 25 मिनट के बाद हम देखेंगे कि हमारा डो जो है वो सेट हो गया है। तो इसे फिर से हम एक बार मिला लेंगे और उसके बाद इसे इसका पूरी बनाएंगे। अब हम इसे दो भाग में तोड़ लेते हैं और जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरह से बेलेंगे। आप चाहे तो यहाँ मैदे से भी बेल सकते हैं या थोड़े से रिफाइन लगाकर। अगर आपका डो सही बनेगा तो आपको ना रिफाइन लगाने की ज़रूरत है और ना ही आटा या मैदा। पूरी को हमें पतला बेलना है। आप जितना पतला बेलेंगे तो आपका पूरी उतना ही अच्छा बनेगा और फूलेगा। बस ध्यान रखें कि पेपर जितना भी पतला नहीं कर देना है। तो ये देखिए, उसके बाद हम किसी भी ढक्कन से या कुकीज़ कटर से इसे कट कर लेंगे या छोटे से ग्लास और कटोरी जो भी हो उससे आप आराम से इसे कट कर लें। इसी तरह से सारे पूरी को हम कट कर लेंगे। बस ध्यान रखें कि पेपर की तरह पतला ना करें पूरी को, नहीं तो वो फूलेगा नहीं। उसके बाद हम इसे गीले कपड़े पर रख देंगे सारी पूरी को। ध्यान रखें कि पूरी हमारा सूखना नहीं चाहिए, नहीं तो पूरी नहीं फूलेगा।
उसके बाद हम ऊपर से भी सूती कपड़े भिंगा करके इसे ढक देंगे और सेम प्रोसेस से हम दूसरी पूरी को भी बना लेंगे और उसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो छोटी-छोटी लोई बनाकर भी पूरी बना सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए ये इजी प्रोसेस है, आप इसी प्रोसेस से बनाएं। इससे पूरी जल्दी बन जाता है, एक बार में छः सात पूरी बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमारा सारा पूरी बनकर तैयार हो गया है। हम यहाँ टोटल पच्चीस पूरी बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसे फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। यहाँ हम रिफाइन चढ़ा लिए हैं, रिफाइन हमारा गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक पूरी डालकर चेक कर लेंगे। रिफाइन आपका बहुत गर्म होना चाहिए, तभी पूरी अच्छे से फूलेगा। तो ये देखिए हमारा पूरी जो है बहुत अच्छा बना है, ये फूल गया है। तो अब हम सारी पूरी को इस तरह से डालेंगे, जितना आपके रिफाइन में आ जाएगा आप उतना डालिए। तो ये देखिए हमारा पूरी जो है अच्छे से फूल भी रहा है। कुछ कुछ पूरियाँ जो हैं वो नहीं फूलती है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप उसके पापड़ी बनाकर भी खा सकते हैं। इसे आप हाई फ्लेम पर फ्राई करें। इसे फ्राई करने में एक से डेढ़ मिनट लगेगा, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो ये देखिए हमारा पूरी जो है फ्राई हो गया है। तो हम सेम प्रोसेस से बचे हुए पूरी को भी फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा पूरी कितना अच्छा बना है। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस आपको मेज़रमेंट का ध्यान रखना है और इसे अच्छे से मिलाना है। तो ये देखिए हमारा पूरी जो है वो तो बनकर तैयार हो गया है। अब हम आलू बना लेते हैं। आलू बनाने के लिए हम यहाँ चार छोटे साइज़ के आलू लिए हैं। इसे आप पहले उबाल लें, उसके बाद छील करके इसे अब हम मैश कर लेंगे। तो हाथों से इस तरह से आपको मैश कर लेना है। आलू बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और पानी बनाने में। उसके बाद हम इसमें आधा कप डाल देंगे उबला हुआ चना। आप चाहे तो पीला वाला मटर भी उबाल कर डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके डाल देंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच जीरा का पाउडर डाल दें, भुना हुआ जीरा का पाउडर। आप पहले जीरा को रोस्ट कर लें तवे पर, उसके बाद इसका पाउडर बनाकर डालें। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच सादा नमक और अब हम इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार लें। और अब हम यहाँ एक चम्मच इमली का पल्प डाल देंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। आप चाहे तो यहाँ थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं। सारे ingredients को आलू में हम अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारा आलू जो है वो बनकर तैयार हो गया है। बस थोड़े से हम लास्ट में इसमें बारीक कटे हुए धनिया पत्ता डाल देंगे और फिर हम अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो हमारा आलू भी बनकर तैयार हो गया है। बस दो मिनट लगता है इसे बनाने में। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम चलते हैं इमली का पानी बनाने के प्रोसेस में, खट्टा पानी। तो अब हम यहाँ 50 ग्राम इमली लिए थे, इसे दो घंटे पानी में आप भिगो कर रख दें और इसका पल्प बना लें। अब हम एक बाउल में स्ट्रेनर लेंगे, इसमें हम इमली के पल्प को डाल देंगे और इसे हम थोड़े थोड़े पानी डाल करके इसे छानेंगे। तो ये देखिए इस तरह से एक बार में सारा पानी नहीं डालना है, थोड़े थोड़े पानी करके इसे चम्मच की सहायता से इमली के पल्प को निकालना है। इससे क्या होगा कि आपका खट्टा पानी जो है वो साफ़ होगा, इसमें रेसे नहीं रहेंगे। तो इसी तरह से आपको इसमें थोड़े थोड़े पानी ऐड करना है और इस तरह से इमली का पानी निकालना है। यहाँ हम टोटल डेढ़ कप पानी यूज़ कर रहे हैं। मेजरिंग कप से हम डेढ़ कप पानी डाल रहे हैं इसमें। तो ये देखिए हमारा पानी भी बन गया है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ हम आधी छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच सादा नमक। उसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल दें। उसके बाद आधी छोटी चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। यहाँ हम थोड़े से मिर्च को कूट करके डालेंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो ये डालें। और हम यहाँ आधी छोटी चम्मच Green chutney डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पानी में। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डालें। और ये थोड़े से बारीक कटी हुई धनिया पत्ता। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए हमारा खट्टा पानी भी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम पानी को मज़ेदार बनाने के लिए इसमें चार बर्फ़ के टुकड़े डालेंगे। इससे पानी हमारा ठंडा होता है और गोलगप्पे खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए प्याज डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, प्याज बचे हुए थे इसलिए हम इसमें डालें, आप नहीं भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा खट्टा पानी बनकर तैयार हो गया है। हम एक पूरी को आपको तोड़कर दिखाते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है। तो अब हम इसे खाने की तैयारी कर लेते हैं Pani puri को। तो इसे हम इस तरह से थोड़े से तोड़ लेंगे सेंटर में। उसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे।
आलू डालने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो पहले आप गोलगप्पे को ऐसे प्लेट में रख दें। उसके बाद पानी को आप एक बार अच्छे से मिला लें। इसके बाद हम पानी को गोलगप्पे में डालेंगे। तो ये देखिए हमारा Pani puri जो है बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी लगता है, ये बाहर से भी अच्छा है, फ्रेश है, आप इसे आराम से बना सकते हैं। और ये देखिए चार पांच पूरियाँ जो नहीं फूली है, आप उसे चाट में या फिर पापड़ी बनाकर खा सकते हैं। ये देखिए दूसरे पूरी को भी इसी तरह से तोड़ लेना है और फिर आलू डालना है और थोड़े से मिलाना है ताकि मसाले अंदर में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए हमारा दूसरा Pani puri भी बनकर तैयार हो गया है। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें, इसे बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। बस पूरी बनाने समय आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।